यदि आपको खासी मीं सकफ की प्रॉब्लम है, इस्पेशली आपको सूखी खासी बहुत ज़्यादा आ रही है, बहुत लंबे समय से आपको सूखी खासी आ रही है, आपने बहुत ज़्यादा ऐलोपेटिक दवाएं ट्राय कर ली लेकिन उस पे कोई भी आपको असन नहीं हो तो आपके ड्राय कफ से बहुत ज़्दी आपको निजाद में जाएगा, तो यदि आप जाना चाहते हैं कि वो कौन सी होमेपेटिक दवा है, तो मेरे इस वीडियो को अंतत जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक लेते हैं, कुछ टिप्स फॉलो कर लेते हैं, तो अपने आपको healthy and fit रख सकते हैं, तो आएए जानते हैं कि आपको कौन सी होमेपेटिक दवा ले लीजिए, उस दवा का नाम है ब्रायानियालवा, जी हां बहुत असरदार दवा है और आपने ब्रायानियालवा के बारे में जरूर सुना होगा, इवन इसे ड्राय कफ के लिए यूज भी किया होगा, बहुत ही असरदार रामबाण दवा है ड्राय कफ के लिए, आपको सूखी खासी लंबे समय से आ रही है, आप जब खासते हैं तो अपने चेस्ट को गोल्ड करके आपको खासना पड़ता है, आपक निमोनिय में वो affected होता है तो ये डवा रामबाण का काम करती है, ब्रायोनिया आलवा आप अगर लेते हैं तो आपको निमोनिया से निजाद मिल जाता है, सूखी खासी आपको लंबे समय से है, आपको सीने में जलन हो रही है, सीने में बहुत ज़ादा दर्द भी बना रहत इस पेशली बड़े बुजर्गों के लिए ये दवा तो बहुत असरदार है अगर आपकी एज 45 से एवव है तो आप इस दवा को सुखी खासी के लिए लेते हैं तो 101% वर्क करती है आपको कफ के साथ फीवर भी आ रहा है और आपको जो कफ आ रहा है वो बहुत जादा ड्रा है हाँ बुलकुमी और आपके गले में असी अज़ा है गांटार कुछ है इस तरह की टॉंग हो रही है स्टिछिंग पैंड हो रहा है चेस्ट में technслकांपो बहुत जादा फीवर के समय आपको बिल्कुल भी आखे खोलने ≠ का ज़ा नहीं कर रहा है आपकी टंग है में बहुत जादा बढ़ जाती है हमने बहुत से पेशन को देखा है कि दिन भर तो उनकी खासी नॉर्मल रहती है थोड़ा बहुत खासते हैं लेकिन जैसे ही रात में लेटने जाते हैं सोने जाते हैं तो उनकी खासी इतना जादा बढ़ जाती है कि वो सो भी नहीं पाते हैं जो चलने से या बोलने से, हसने से भी खासी आने लगती है हमारे पास एक patient आये थे वो बोले कि मैं रो इतनी जादा खासी आती है कि जैसे ही मैं कुछ बोलना चायता हूं तो मुझे खासी आना है start हो जाती इवन इतना बोलने पर ही उन्हें तीन से चार बार खासी आ चुकी थी तो बोलने पर भी हसने पर भी चलने पर भी आपको खासी आती है आप इतना जादा खासी से परेशान हो चुके हैं लंबे समय से आपको खासी आ रही है या अल्ली स्टेज का आपको निमोनिया है तो आप हमारी होमेपतिकी ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में दिन में दो बार दो दो ड्रॉग डारेक टेंपर ले लिजे आप इसका रिजर्ट खुद देख सकेंगे इस दवा को आपको रेगुलर अगर लेते हैं 15-20 दिन तो आपकी खासी में आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा इसका जो असर है आपको 2-3 दिन में ही देखने को मिल जाएगा ये दवा आपको किसी भी होमेपेटिक मेडिकल शॉप में बहुत असानी से मिल जाएगी बहुत पॉपुलर दवा है या आप ऑनलाइन भी इस दवा को मगा सकते हैं देखें ये जो दवाएं हैं हमारी होमेपेटिक की ये बहुत जल्दी असर करती है बहुत से लोग बोलते हैं कि होमेपेटिक जल्दी असर नहीं करती है या पहले कंप्लेंस को पढ़ा देती है फिर असर करती है लेकिन ऐसा नहीं होता है अगर आपको प्रॉपर सिंटम्स जो आपके हैं वही symptoms दवाओं के symptoms से मिलते हैं और वही दवाएं आपको दी जाती हैं तो आप यकीन मानिए दो से तीन dose में ही आपके कोई भी problem है वो ठीक हो जाती है लेकिन अगर आपके symptoms डॉक्टर सही से observe नहीं कर पाते हैं और दवाएं गलत दे देते हैं तब आपको दवा सही असन नहीं करती है आपको इस तरह के symptoms आ रहे हैं आप एक pen और copy में पहले अपने symptoms लिखिए और हमने जो इस वीडियो में symptoms बताए हैं इस तरह के आपको symptoms आ रहे हैं सुखी खांसी हो रही है तो आपको ब्रायोन या 30% में लेकर देखिए बहुत असरदार दवा है आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेगे आज के लिए से पितना आपको इस वीडियो पसंद आया होता आप इस लाइक सरूर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और यह informative वीडियो जादा जादा शेयर करें थैंक यू पर वाचिंग इस्टेए सेफ इस्टेए हेल्दी